इंदौर पुलिस महानिरीक्षक इंदौर ज़ोन विवेक शर्मा एवं पुलिस उप महानिरीक्षक शहर इंदौर हरिनारायण चारी मिश्र द्वारा संपत्ति संबंधित अपराधी चोरी नकबजनी घटनाओं पर अंकुश लगाने एवं इस प्रकार के पुराने प्रकरणों में आरोपियों की पतारसी हेतु प्रभावी कार्यवाही के लिए समस्त थाना प्रभारियों को निर्देशित किया गया है। और इसी कड़ी में एक चोरी के आरोपी को गिरफ्तार करने में एवं 40 लाख तिरासी हजार रुपए नकदी बरामद करने में सफलता प्राप्त की है। पुलिस थाना कनाडिया क्षेत्र अंतर्गत दिनांक 3 जुलाई सोमवार को फरियादी विवेक द्वारा घर में एक लाख रुपए नकदी चोरी की सूचना दी गई थी, जिस पर थाना कनाडिया ने कई धाराओं में अपराध पंजीबद्ध कर अनुसंधान प्रारंभ किया। पुलिस द्वारा मौके पर जाकर जांच पड़ताल की गई तो पाया कि घर से 50 लाख रुपए का एक बैग और भी चोरी हुआ है। इस प्रकार कुल इक्यावन लाख नकदी की चोरी होना पाया गया। एक लाख रुपए फरियादी विवेक चुग द्वारा अपने बैग में रखे थे, जबकि 50 लाख रुपए विवेक के पिता द्वारा लॉकडाउन के पश्चात विभिन्न फर्मों के व्यापार की राशि के आए हुए रुपए घर पर ही रखे थे, जो चोरी होना पाया गया। उक्त जानकारी के पश्चात पुलिस द्वारा फरियादी के सभी नौकरों से तथा आने जाने वालों की जानकारी लेकर उन पर नजर रखी गई। वहीं पूर्व में रहा नौकर रामू का आचरण संदिग्ध पाया गया, जिसके द्वारा अपने घर में टाइल्स लगवाई गई और खरीदारी की गई, जिसके चलते संदिग्ध रामू को पुलिस अभिरक्षा में लेकर सघन पूछताछ की गई तो उसने गुनाह कबूल किया और अपनी एक अन्य सहयोगी पूर्व मित्र राधा के साथ घटना को अंजाम देना बताया है। वहीं जब आरोपी रामू को पुलिस हिरासत में लेकर सघन पूछताछ की गई तो आरोपी ने चोरी का माल अपने घर में जमीन के अंदर गाड़ के रखना बताया गया, जिसके चलते पुलिस द्वारा आरोपी रामू की निशानदेही से उक्त स्थान से घटनास्थल से चोरी किए गए चालीस लाख तिरासी हजार रुपए एवं घटना में प्रयुक्त बोलेरो गाड़ी जब्त की गई है। शेष राशि के लिए अभिरक्षा के आरोपी रामू एवं राधा नेपाली से पूछताछ की जा रही है। इंदौर से संजय वर्मा की रिपोर्ट।